देख रहे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ रश्मी बिहार में सर्वदल ये बैठक बुलाई गई जसमें जाती की आधार पर गनना करवाने की मोहर सरकार ने लगा दी है लेकिन इस बीच अगर हम बात करें तो अब सियम नितीश कुमार की तरफ से पूरी रूप रेखा भी तै कि किसे किस तरह से काम करना है बात करें तो इस वक्त 49 सांसदों को बड़ा टास्क दिया गया है और अब इन ही सांसदों के ऊपर जिमिदारी जो है वो सियम नितीश कुमार ने सौपी है ताकि आगे विहार में जाती है जनगन्ना करवाई जा सके और इसमें कोई गरबड़ तो इस वक्त बिहार में सभी धर्मों और संप्रदाई के लोगों की जाती अधारत गन्ना होने से उनकी समाजिक और आर्थिक स्थते की वास्तवेक जानकारी मिलेगी सरदली बैठक में इस संबंध में चर्चा की गई है और साथी साथ खर्च का मसला भी उठा है सभी नौ दलो ने वुख्य मंतरी को गन्ना में होने वाले खर्च के लिए केंद्र से आर्थिक मदद मांगने का सुझाव दिया कहा गया है कि बिहार के 40 में से राजक के 49 सांसद है जन्हें एक जुट होकर केंद्री वत्मंतरी निर्मला सीता रमन से मिलकर पैसे की मांग करनी होगी कि बिहार जैसे पिच्रे राज के लिए जातित अधारित गनना का खर्च उठाना उचत नहीं है। इसका खर्च केंद्र को वहन करना चाहिए। साथी पूरी गनना पार दर्शिता से कराई जानी चाहिए उन्होंने बताया कि हमें समय सिमा के अंदर जाती अधारित गनना कराने की मांग की है बिहार जैसे पिछरे प्रदेश के लिए या अत्यंत आवशक है या इसलिए भी महतुपुन है कि इससे जातियों एवं उपजा के अंदर गनना का काम पूरा करने की बात रखी है जिस पर मुख्यमंत्री ने सहमती जताई है पहली कैबिनिट की बैठक में प्रस्ताव पारित कर अमल कराने की सहमती दी गई है और साथी साथ बात करें तो भागपा माले विधायक दल के नेता महबूब आलम ने कहा है कि जाती अधारत गनना बिहार के हित्म है हमारी पाती का पुर्ण समर्थन है बिहार के इस मोहीम में केंद्र सरकार को सहयोग करना चाहिए उन्होंने कहा कि गनना कार्ये प्रारंभ करने से पहले राज्यसरकार विज्यापन और इंटरनेट मीडिया आधी के माध्यम से पर प्रचार परसार कराए ताकि लोग इस कार्ये में भाग ले सके तो बतादे कि जाती जनगना कराने को लेकर जो खर्च है वो केंद्र सरकार से मांगने की बात इस वक्त कहीं जाड़ी हो और इसको लेकर स्यमृतीश कुमार को ये सुझाव दिया गया है कि इसको लेकर के आगे मुख्यमांतरी नितीश कुमार का क्या फैसला होता है क्या वो केंद्र सरकार से मदद मांगते है या नहीं ये देखने वारी बात होगी लेकिन इस वक्त सरवदलिये वैठक में जाती के अधार पर गर्णा करवाने पर जो मुहर है वो लग चुकी है और अब सब कुछ स नितीश कुमार के फैसले पर ही निर्भर करता है फिलाल के लिए तना ही जादा अपडेट के लिए आप बने रहे है न्यूस फोर नेशन के साथ नमस्कार